तो लीजिए दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हो, आपका जो तीन तारीख का जो पेपर है ना विज्ञान का, इसके लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो आ चुका है आपकी स्क्रीन के सामने। बिल्कुल आप सभी मित्रों को मैं इस वीडियो में ऐसी चीज़ बताऊंगा जो आपको पूरी यूट्यूब पर देखने को नहीं मिलेगी। इतना इंपॉर्टेंट है, मैंने पूरी रिसर्च करके और ब्लूप्रिंट पर आधारित चीज़ें आपको बता रहा हूं। तो बिल्कुल पूरी रिसर्च के माध्यम से आपको बता रहे हैं सारी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें बिल्कुल आपको अच्छे से याद करनी है। तीन अप्रैल टारगेट है हमारा, विज्ञान के पेपर में सारे के सारे नंबर हमें लाने हैं हर हाल में। इसके पहले भी हमने एक प्लेलिस्ट बना दी है आप लोगों के लिए, तो उसको भी आप जाकर विजिट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि सारी इंपॉर्टेंट अपडेट हमारे चैनल पर 100% सही अपडेट आपको मिलती रहेगी। देखिए आपका पहला प्रश्न इसमें रहा है हमारा, सही विकल्प चुनकर लिखिए। मापन की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति अस्तित्व में आई, तो 1975 में ये जो मापन की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है ये अस्तित्व में आई थी, ठीक है। और इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको आप देखेंगे, देखिएगा, कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी होती है? तो कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली धातु पारा होती है। दो या दो से अधिक परमाणुओं का समूह क्या कहलाता है? तो ये यौगिक कहलाता है प्यारे मित्रों। इसमें क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा परमाणु होते हैं, ठीक है। और सोडियम का रासायनिक सूत्र बताइए, तो एन ए, ये सोडियम का रासायनिक सूत्र है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आप लोगों के लिए बिल्कुल। पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है, ये प्रश्न आईएमपी लगाकर आप याद करेंगे, इंपॉर्टेंट लगाकर। पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, एक तो है ठोस, दूसरी है द्रव्य और तीसरी है गैस। तो ठोस, द्रव्य, गैस पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है। नमक से कपूर को किस विधि के द्वारा पृथक किया जाता है? मतलब कि नमक से कपूर को ऊर्ध्वपातन के द्वारा हटा दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है, पृथक कर दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद में परमाणु सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो जॉन डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत प्रस्तुत किया था, ये आपको याद रखना है। परमाणु सिद्धांत प्रतिपादित करने में इनका अहम योगदान था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट होगा, जॉन डाल्टन। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? देखो कितना मोस्ट प्रश्न आया है। तो जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। I repeat again, J J Thomson is the correct answer. Electron की खोज इन्होंने की थी। इसके बाद में आप देखेंगे, देखिएगा क्वथनांक, ये आपके आ चुके हैं रिक्त स्थान। क्वथनांक से कम किसी ताप पर द्रव्य के गैसीय अवस्था में परिवर्तन होने की परिघटना को क्या कहा जाता है? तो इसमें आप वाष्पन लिखेंगे। क्या लिखेंगे? ये उत्तर आपकी स्क्रीन के सामने है। इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। बिल्कुल आप लोगों के लिए सारी सुविधाएं हमारे चैनल पर उपलब्ध है। कमरे के ताप पर एक द्रव्य अवस्था का वाष्पन का प्रभाव देता है, तो ये शीतलन का प्रभाव देता है। ऐसी धातु बताइए जो कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में पाई जाती है, तो वो पारा है।
दो या दो से अधिक जो पदार्थों का समांगी मिश्रण है वो क्या कहलाता है? तो वो विलयन कहलाता है। क्या कहलाता है? पदार्थों का समांगी मिश्रण विलयन कहलाता है। कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र है C A C O three. C A C O three आप खाली स्थान में लिखेंगे। सिल्वर का लेटिन नाम क्या है? तो आर्जेंट। सिल्वर का लेटिन नाम है आर्जेंट, ये आप इसमें अच्छे से याद रखेंगे। और इसके बाद में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या के योग को कौन सा तत्व कहा जाता है? तो आणविक द्रव्यमान या परमाणु भार कहा जाता है। देखो, ये प्रश्न के उत्तर हमने यहाँ पर भी आप लोगों के लिए दिए हैं, तो आप क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेगा ताकि आपको फायदे मिल जाएंगे सारे हमारे द्वारा जो दिए जा रहे हैं। अगला प्रश्न है, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियों को दूर करने का प्रयास किसने किया था? तो रदरफोर्ड के जो परमाणु मॉडल दिया था ना रदरफोर्ड ने, उसकी कमियों को दूर करने का जो श्रेय है वो दिया जाता है नील बोर को। नील बोर आप इसमें करेक्ट उत्तर याद रखेंगे। अब हम बात करते हैं सही जोड़ी बनाइए वाले आपके अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर की। प्यारे मित्रों, आप सभी स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। तीन तारीख आप धमाल मचा दोगे, ऐसा हमें बिल्कुल आप पर विश्वास है। देखिए, सही जोड़ी बनाइए में यूरेनियम, तो ये जो यूरेनियम है ना प्यारे मित्रों, इसमें आपको परमाणु भट्टी से आपको इसको मिलाना है, परमाणु भट्टी। इसके बाद में आपके सामने जो नेक्स्ट दिया है घेंगा रोग, ये जो घेंगा रोग है ना, इस घेंगा रोग को आपको किससे मिलाना है? तो इसको आपको मिलाना है आयोडीन से। किससे मिलाना है? आयोडीन से मिलाना है। इसके बाद में आपके सामने आ चुका है चांदी। जो चांदी है, ऑप्शन नंबर थर्ड को आप मिलाएंगे ए से। ये चांदी क्या है? धातु है। और इसके बाद में आपको दिया है स्याही। स्याही जो है ना प्यारे मित्रों, ये कोलाइड होता है, तो इसको आप मिलाना है कोलाइड से, स्याही को कोलाइड से मिलाएंगे। विद्युत धारा का जो मात्रक होता है उसको आप मिलाएंगे एम्पियर से। विद्युत धारा का मात्रक होता है प्यारे मित्रों एम्पियर। और एल्यूमिनियम, तो ये ए और एल, ये आप लोगों की जोड़ी हो जाएगी कंप्लीट। और प्यारे मित्रों, जोड़ी के जो ये नंबर है ये हमने आप लोगों के लिए यहाँ पर ये दे रखे हैं इधर, तो ये जोड़ी के नंबर भी आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट जोड़ी के नंबर से भी आप सीख सकते हैं पूरी आपकी जोड़ी। इसके बाद में हमारे जो एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए वाले क्वेश्चन आ चुके हैं। इन क्वेश्चनों को क्या करेंगे प्यारे मित्रों, आप अच्छे से याद करेंगे। देखिए, पदार्थ की किस अवस्था में उसका आकार एवं आयतन स्थिर रहता है? तो प्यारे मित्रों, पदार्थ की जो ठोस अवस्था है, पदार्थ की जो ठोस अवस्था है, इसमें पदार्थ का आकार और आयतन स्थिर रहता है। इसके बाद में हमारा अति महत्वपूर्ण प्रश्न आ चुका है, देखिएगा, आपको यहाँ पर समझना है, शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है? तो शुद्ध जल का जो क्वथनांक है वो आपको 100 डिग्री बताना है। कितना बताना है? तो 100 डिग्री बताना है प्यारे मित्रों, ठीक है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं आपका जो अति महत्वपूर्ण नेक्स्ट क्वेश्चन है उसके बारे में। देखिएगा, यहाँ पर आपको पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो पीतल जो है ये किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो तांबा और जिंक।
तांबा और जिंक आप इसमें लिखेंगे और तांबा जिंक आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है, दो घुलनशील द्रव्यों को किस विधि के द्वारा पृथक किया जा सकता है? तो इसमें आप जो विधि बताएंगे वो विधि आपकी हो जाएगी आसवन। आसवन जो विधि है इसके द्वारा दो घुलनशील जो द्रव्य हैं उनको अलग-अलग किया जा सकता है। इसके बाद में अगला जो आपका प्रश्न है उसको देखिएगा, तत्वों के नाम, यौगिकों, प्रतीकों, मात्रकों को स्वीकृति प्रदान करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था का नाम बताइए। तो जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है उसको आप बताएंगे आई यू पी सी, ये वाला, ये यहाँ पर मैं बता देता हूँ। देखो ये आपको दिया है आई यू पी ए सी, ठीक है, ऐसे आप इसको लिख देंगे जो मैं बता रहा हूँ ऐसा का ऐसा ही लिख देना और ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं रहेगी इसमें आप लोगों को। और ये तत्वों के नाम, मात्रक सभी स्वीकृति प्रदान करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था है ये, ठीक है। इसके बाद में वापस हम आते हैं हमारे न-, अगले क्वेश्चन के ऊपर, और ये क्वेश्चन भी आप लोगों का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोगों के लिए हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। परमाणु त्रिज्या, देखिए परमाणु त्रिज्या को किस इकाई में मापा जाता है? तो जो नैनोमीटर होता है ना, नैनोमीटर, इसमें परमाणु त्रिज्या को मापा जाता है, तो नैनोमीटर आप लिखेंगे इसमें। इसके बाद में मैग्नीशियम की, देखो देखो कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैग्नीशियम की संयोजकता कितनी होती है? तो इसमें आपको मैग्नीशियम की जो संयोजकता है वो बतानी है ज़ीरो टू, ज़ीरो टू आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा प्यारे मित्रों, ज़ीरो टू। देखिए अब इसके बाद में अगला जो आपका प्रश्न है, केनाल रे की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो केनाल रे की खोज जो करने वाले वैज्ञानिक थे यूगेन गोल्डस्टीन। यूगेन गोल्डस्टीन ने केनाल रे की खोज की थी, ऐसे आप इसमें याद रखेंगे। इसके बाद में आपको याद करने हैं ये प्रश्न, परमाणु के तीन अवपरमाणु कणों के नाम बताना है, केनाल किरणें क्या है, समस्थानिक की परिभाषा, रासायनिक सूत्र का क्या तात्पर्य होता है, पदार्थ से आप क्या समझते हैं, ठीक है। ये सारे प्रश्न आपको सीख लेने हैं, क्योंकि मैंने कहा था कि आपको मैं पूरे तेईस के तेईस ही प्रश्न बताऊंगा, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए मैं तेईस के तेईस ही प्रश्न ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं, ठीक है। मिश्रण और यौगिक में अंतर काफ़ी बार पूछा गया है, चार अंक का क्वेश्चन है, तो इसको तो पहले रट देना आप सभी। और लास्ट में आपको मैं बता दूं कि हमारा जो ये आप लोगों के लिए चैनल है Mains Education, ठीक है, ये जो Mains Education हमारा जो यूट्यूब चैनल है आप लोगों के लिए, तो इसको भी आप क्या करेंगे, सभी प्यारे स्टूडेंट्स जो हैं हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि हम आपके लिए अच्छी से अच्छी चीज़ें उपलब्ध कराते रहें। और यही आप लोगों का टेलीग्राम भी है, तो उसकी लिंक भी हमने चैनल के अबाउट सेक्शन में दे रखी है। तो आप क्या करेंगे, चैनल का जो अबाउट सेक्शन है उस अबाउट सेक्शन में जाकर और हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाएंगे ताकि वहाँ पर आपको सबसे पहले सही जानकारी मिलती रहे। तो मिलते हैं प्यारे मित्रों नेक्स्ट वीडियो में, आपको और भी विषय के ऐसे ही इम्पोर्टेंट प्रश्न बताए जाएंगे और वायरल पेपर के चक्कर में आपको पढ़ना नहीं है, ये आपको मोस्ट मोस्ट प्रश्न मैं बता रहा हूँ, तो वही आप लोगों के लिए सही है।